Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है divide eight into two parts such that the sum of the squares is 34। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, एक नंबर है 8, ठीक है, इसको हमको डिवाइड करना है दो पार्ट्स के अंदर such that the sum of the squares is 34। मतलब जो भी दो पार्ट्स के अंदर ये 8 नंबर को डिवाइड होगा ना, तो वो जो दो नंबर मिलेंगे ना हमें, बेसिकली वो जो दो पार्ट मिलेंगे ना हमें, तो उसका अगर अपन सम ऑफ स्क्वायर्स करेंगे तो उसका रिजल्ट आएगा 34, ठीक है। तो ये हमें क्लू दे रखा है क्वेश्चन के अंदर। सबसे पहले हम आंसर में लिखेंगे, हम अज्यूम करते हैं let first part be x. हमने अज्यूम करा है कि जो मतलब फर्स्ट पार्ट है जो हम डिवाइड करने वाले हैं वो एक्स है, ठीक है। Then second part will be 8 minus x, total minus ये फर्स्ट नंबर, तो ये हमारा सेकंड पार्ट हो जाएगा, ठीक है। Now according to the question क्या बोला है, divide 8 into 2 part such that the sum of the squares is 34। अब हमें पता है ये दो पार्ट ये हो गए, ठीक है, एक्स और, अ, 8 माइनस एक्स हो गए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम इसका सम ऑफ स्क्वायर्स कर देंगे और जो रिजल्ट आएगा 34 उससे हम आगे सिंप्लीफाई करेंगे, हम, हमें आंसर मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला है, sum of the squares of these two parts कितना है, 34 है। मैं लिख लेता हूँ एक्स 8 माइनस एक्स, ये हो गया 34। अब हम करेंगे सम ऑफ द स्क्वायर्स। मैं सम कर लेता हूँ पहले, sum, sum of this two plus squares of this two, ठीक है। मैं वापस एक बार क्वेश्चन को समझाता हूँ। Divide 8 into 2 parts such that this sum, I mean this sum of the squares of this two parts is 34, resulting 34, ठीक है। हम इसको आगे फर्दर करेंगे, हमको आंसर मिल जाएगा। ये हो जाएगा x square plus 64 plus x square minus two into eight into x is equals to 34, ठीक है। ये हो जाएगा x square plus 64 plus x square minus sixteen x is equals to 34, ठीक है। ये आगे और फर्दर हो जाएगा, सब सिंप्लीफिकेशन है, इजी है। X two x square plus, sorry, two x square minus sixteen x plus sixty four minus thirty four is equal to zero. Minus thirty four क्यों आया, ये जो, अ, ये दूसरे साइड का है, ये, ये फर्स्ट साइड है, ये दूसरा साइड है, बीच, बीच में इक्वल्स दे रखा है। अगर आप 34 को यहाँ पे शिफ्ट करेंगे तो ये जो, अ, ये जो प्लस है ना, ये इधर माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस आ चुका है, ठीक है। ये आगे फर्दर हो जाएगा। अब ये 64 और 34 कॉमन है, इसको हम सीधा sixty plus sixty four minus thirty four कितना होता है, हम लिखते हैं two x square minus sixteen x plus sixty four minus thirty four कितना होता है, plus thirty is equal to zero. आप कोई भी मेथड से कर सकते हैं, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है।
ये हो जाएगा आगे further two x into x minus five minus six into x minus five is equals to zero, ये हो जाएगा टू एक्स माइनस सिक्स और एक्स माइनस फाइव, ठीक है। ये एक्स, ये, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा सिक्स डिवाइडेड बाई टू और x is equals to minus है तो ये हो जाएगा प्लस फाइव, ठीक है। ये, ये फर्दर सिंप्लीफाई हो जाएगा six divided by two, two one ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री बाई वन का वैल्यू थ्री होगा, तो ये हो जाएगा प्लस थ्री और x is equals to plus five. अब देखो हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं इसको, या तो एक्स की वैल्यू, या तो फर्स्ट पार्ट हो जाएगा थ्री या फिर फर्स्ट पार्ट हो जाएगा फाइव। क्या ये हम कैसे अज्यूम कर रहे हैं, क्योंकि हमने बिगनिंग में लिखा था ना let let first part be x, तो एक्स की वैल्यू हमें दो मिली है, तो हम फर्स्ट वैल्यू में देखते हैं अगर एक्स की वैल्यू थ्री होती है तो फिर ये eight minus x second part, I mean ये फर्स्ट केस है, फर्स्ट केस है ये eight minus x, eight minus three कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो दो पार्ट कौन से हो गए, थ्री एंड फाइव, ठीक है। अब हम सेकंड केस में देखेंगे, सेकंड केस में क्या बोला है यहाँ पे, अ, अगर x की वैल्यू फाइव होती है तो सेकंड, सेकंड क्या होगी, eight minus x, eight minus x क्या है, फाइव है, तो ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा फाइव। या तो ये इस तरीके से डिवाइड हो सकता है या फिर इस तरीके से डिवाइड होगा। अगर आप इनमें से कोई भी मतलब कोई भी पार्ट लेके करेंगे तो उसका सम ऑफ स्क्वायर्स कितना रिजल्ट आएगा, थर्टी फोर आएगा, ठीक है। So this is your answer.